ट्रांसफ़र ग्रांट यानी कि सीटीजी, इस वीडियो में हम आपको ट्रांसफ़र ग्रांट से रिलेटेड जो भी इंटाइटलमेंट है उसके बारे में बताएंगे। ट्रांसफ़र ग्रांट एलिजिबिलिटी, आइए देखते हैं कि ट्रांसफ़र ग्रांट किस किस कंडीशन में आपको दिया जा सकता है। देखिए, जितने भी PBORS हैं, अगर वो ट्रांसफ़र होते हैं, परमानेंट ट्रांसफ़र होते हैं from one station to another station, या फिर उनकी यूनिट मूव होती है एक जगह से दूसरी जगह पे, वन पीस स्टेशन से दूसरे कंसेशनल एरिया में, पीस टू फील्ड, जहाँ पे भी आप जाते हैं, अगर आपका ट्रांसफ़र, आपकी यूनिट, आपका परमानेंट मूव हो रहा है 20 किलोमीटर एंड अबव, तो आप ट्रांसफ़र ग्रांट ले सकते हैं। ट्रांसफ़र ग्रांट जो आपको मिलता है वो आपके बेसिक पे का 80%, मतलब आपकी एक महीने की जो सैलरी है उसका जो बेसिक पे होता है उसका 80% आपको ट्रांसफ़र ग्रांट दिया जाता है। इसके अलावा अगर मान लीजिए कि आपका जो ट्रांसफ़र हो रहा है वो 20 किलोमीटर से कम हो रहा है, यानी कि डिस्टेंस आपका 20 किलोमीटर से लेस है, तो इस कंडीशन में आपको जो सीटीजी मिलेगा वो मिलेगा वन थर्ड ऑफ द आपके जो बेसिक पे 80% जो आपको मिल रहा था, क्योंकि फुल अमाउंट आपको 80% मिलता है। यहाँ पर आपको जो बेसिक पे का 80% है उसका वन थर्ड आपको सीटीजी दिया जाएगा। लेकिन इसकी सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन ये है कि उसमें आपका चेंज ऑफ रेसिडेंस इन्वॉल्व होना चाहिए, यानी कि आप घर बदल रहे हैं उस 20 किलोमीटर में। और एक और महत्वपूर्ण चीज है ये, वो ये है कि जो यूनिट है वो आपकी वो सेम म्युनिसिपल लिमिट में नहीं होना चाहिए, यानी कि आपकी यूनिट भी दूसरे किसी म्युनिसिपल एरिया में होगी तो ही आपको वन थर्ड सीटीजी दिया जाएगा। ट्रांसफर ग्रांट की जो और कंडीशंस हैं लेने के लिए वो किस तरह रहेंगी, आइए उसके बारे में देखते हैं। Transfer grant is admissible only once within six month on either unit move और इंडिविजुअल मूव, यानी कि आप एक यूनिट मूव और एक इंडिविजुअल मूव ही ले सकते हैं विद इन सिक्स मंथ। आपको दो यूनिट मूव और दो individual move within six month में नहीं मिलेंगे, उसके लिए आपको ट्रांसफर ग्रांट नहीं मिलेगा। ट्रांसफर ग्रांट जो आपको दिया जाएगा वो परमानेंट ट्रांसफर पे ही दिया जाता है। ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक चीज और इंपॉर्टेंट है कि किसी भी कीमत पे टेम्परेरी ट्रांसफर, टेम्परेरी ट्रांसफर पे आपको ट्रांसफर ग्रांट नहीं दिया जाएगा। मतलब विद इन सिक्स मंथ में अगर आप कहीं रह रहे हैं तब आपको ट्रांसफर ग्रांट नहीं मिलता। ट्रांसफर ग्रांट हमेशा परमानेंट ट्रांसफर पे ही आपको मिलेगा। इसी तरह पोजिंग ड्यू टू, देखिए जब आपका ट्रांसफर होता है और आप ट्रांसफर ग्रांट अगर लेना चाह रहे हैं तो सबसे बड़ी उनकी कंडीशन ये है कि आपका पोस्टिंग इन और पोस्टिंग आउट ये दोनों आपके पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश होना चाहिए। जो पोस्टिंग आउट, जिस यूनिट से आप आउट हो रहे हैं वो यूनिट आपका पोस्टिंग आउट का, अ, पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश करेगी, और जिस यूनिट में आप पोस्टिंग इन हो रहे हैं वहाँ आपका पोजिन का पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश होगा। ट्रांसफ़र ग्रांट्स के रेट्स क्या हैं, आइए देखते हैं। ट्रांसफ़र ग्रांट जो आपको दिया जाएगा वो है आपका 80 percent of the basic pay. Condition है यहाँ पे मोर देन 20 किलोमीटर। देखिए पहला है कि अगर आपका ट्रांसफ़र वन स्टेशन से अनदर स्टेशन यानी एक स्टेशन से आप दूसरे स्टेशन को जाते हैं मोर देन 20 किलोमीटर, तो आपको 80 percent of the basic pay transfer grant मिलेगा। और विद इन 20 किलोमीटर्स अगर आपका ट्रांसफ़र है और जिसमें चेंज ऑफ रेसिडेंस इन्वॉल्व है तो आपको one third of 80 percent of basic pay मिलेगा। इसी तरह अगर आपका ट्रांसफ़र आइलैंड में हो रहा है तो आइलैंड से आप आ रहे हैं या जा रहे हैं to and fro from Andaman Nicobar और लक्षद्वीप, तो आपको 100 परसेंट ऑफ बेसिक पे मिलेगा ट्रांसफर ग्रांट।